मानिये उखमुक मंत्री जी और प्रेस के साथ भी हूँ आप लोग को अमंत्रित किया गया है यह बताने के लिए कि पटना में विपक्ची दलों की एक राठक बाराज आप लोग को अमंत्रित किया गया यह बताने के लिए कि बाराज जून को पटना में विपक्ची दलों की एक बैठक अयोजित की गई थी लेकिन उस तिथी को कई नेता जो मानिये नेता हैं मुखमंत्री हैं कई उनको असुविधा हो रही थी उस तिथी को यहां आने में इसलिए अब यह तै हो गया है कि 23 जून को पटना में विपक्ची दलों की बैठक होगी जिसमें सभी दलों की सहमती प्राप्थ हो गई है कॉंग्रेस पार्टी से स्री मलिका अरजुन खड़गे जी जो कॉंग्रेस पार्टी के अथ्यक्ष है और स्री राहुल गांधी जी ने सहमती दी है उसमें आने के लिए बस्चिम मंगाल की मानिया मुख मंत्री स्री मती ममता बनर जी जी ने उसमें सहमती दी है उत्तर प्रदेश के पुर्व मुख मंत्री स्री अखलेश जादव जी ने स्विकिर्ती दी है भार्खन के मुख मंत्री स्री हमंत सोरेन जी ने स्विकिर्ती दी है शीव सेना के अध्यक्ष श्री उद्धव ठाकरे जी ने स्वाफ सामती दी है NCP के अध्यक्ष श्री सरत पवार जी ने सामती दी है तमिल नाडु के मुख मंत्री मानिय स्री स्टालिन साहब ने सामती दी है दिल्ली के मुख मंत्री मानिय स्री अर्विंद केजरिवाल जी ने सहमती जी है CPI के सचिव स्री डी राजा सहाब ने सहमती दी है CPM के सचिव स्री सीता राम यचूरी सहाब ने सहमती दी है और माले के सचीव, राष्टे सचीव जो है दिपांकर भटाचारिया इन्होंने समती दे दी है और अब 23 तारीकों पटना में विपक्षी दलों की बैठक होगी या तै होगया है और सभी नेताओं की समती प्राप्त हो गई है यही बताने के लिए आप सभू का अमंतिरिफ दिया जाते है सभी हमारे पत्रकार साथियों विशे को राष्ट द्यक्ष चंतादल उनाइटेट के सांसद अधनी श्री लदन्च बाभूजी ने आप लोगों के समक्ष रखा है कई बाते मीडिया में धोकर क्या रही थी लेकिन तिथी अब सपस्ट हो गया है बारा तारीक को इंगेज कुछ जो लीडर उनकी अपनी प्रया और इंगेजमेंट रही इस वजह से आने में थोड़ी असुविधा थी लेकिन सब का राय बना की सब पाटी के जो हेड है वो रहे उसी तिथी को बैठक जो है बुलाई जाए तो तै हो गया है वेन्यू जो है वो पट्टा में है पट्टा में एक बड़ी बैठक होने जा रही है और सभी नेताओं ने अपनी सहमिती दे दी और जो महागरबंधन की सरकार बनी आदर्ने मुख्यमंत्री श्री नितीश कुमार जी राष्टे जन्तागल के राष्टे अध्यक आदर्ने श्री लालू परशाद्य आदर्जी और सभी लोगों की ये कोशिश थी कि जादा से जादा विपक्ष जो लाइट माइंड़ेट पार्टी जो है उन सब को जो है गोजबन किया जाए एक साथ बैठा जाए और निती तै की जाए तो हमको लगता है कि सभी लोगों का प्रयास इसमें लगा मानने मुक्ष मंत्री जी खुद उनके साथ हम खुद कई जगे पर कई नेताओं के साथ हमारी मुलकाद भी हो और हमको लगता है कि सभी लोग एक प्लाटफॉर्म पर आ रहे है तो जो देश के जो हालात हैं लोकतंत पर जिस प्रकार से प्रहार किया जा रहा है सर्विधान के साथ छेड़शार किया जा रहा है मुद्दे की बात नहीं हो रही है एक तरफा तानशा रविया अपनाया जा रहा है तो इसको देखते हुए एक एहम बैठक पट्टा में होने जा रहा है तो एक बड़ी अच्छी ख़बर है और हमको लगता है कि इस बैठक के होने के बाद जो है एक पॉजिटिव रिजल्ट जो है सामने आएगा और बाकी बात तो बैठक होईगी उसके बाद जो है बात आप लोगों से किया ही जाएगा तो इसी लिए आप सब लोगों को यहां आवन्तित किया गया ताकि आप सब लोगों को हम लोग सुचित करते हैं यह सब अलग बात है आपकी यह अलग बात है कहां क्या हवा में बात आए अभी बात हो रही है विपक्ची एक तक और विपक्च एक होकर दोहजार चौबिस का चुनाव लड़ेगा जैसा मानिये उपमुक मंतरी जी ने बताया देश में आज की तारिक में अगोसित अगोसित आपात का लागू है कोई एक चूँ सब्द अपनी जवान से नहीं निकाल सकता है और जो एक सब्द चूँ अपने जवान से निकाला सरकार के खिलाब उस पर तुरत तोंतों की कारवाई शुरू हो जाती है तो इसलिए आज की आवेसकता है कि भाजपा मुक्त यह देश बने देश में फिर से लोकतंतर स्थापित हो और विपक्ची एक्ता की जो बैठक 23 तारीकों यहां होने वाली है एक उसमें अहम महुमिकान निभाएगा यह हमा पुमिकान